नमस्कार मित्रों, मित्रों साल 2019 सितंबर के महीने में जहां एक तरफ चार बड़े ग्रह सुर्य, मंगल, बूध और शुक्र अपनी राशी बतलेंगे तो वहीं सी महीने में शनी धनु राशी में मारगी होने जा रहे हैं ग्रहों के राशी परिवर्तन और शनी के मारगी होने के कारण 12 राशियां पर इसका असर दिखने को मिलेगा, शनी ग्रह 18 सितंबर 2019 की सुबह 11.48 मिनट पर मारगी होंगे, तो यह जानते हैं शनी की इस अवस्था का राशी उपर क्या प्रभाव पड़ेगा, मेस राशी, मेस के हुए कामों को नए मारग प्रसस्त करेगा, कारे छेतर में तीजी आएगे और इस समय भागी का भी आपको पूरा साथ मिलेगा, शनी कर्म फल दाता हैं, जो आपके राशी से भागी स्थान में वकरी से मारगी होने जा रहे हैं, इसलिए इस समय आप जितनी मेहनत करेंग उसी के नुसार आपको लाब प्राप्त होगा, व्रसब राशी, शनी व्रसब राशी के अश्टम भाव में मारगी होंगे, जिसके फल स्वरूप आपकी यातराओं के अधिक योग बनेंगे, इसके लावा शनी आपको धन लाब भी करवाएंगे, आपका रुका हुआ धन भी आपको मिलने के संकेत हैं, इस विशय में अगर आप इस समय कोशिश करेंगे, तो बात बन सकती है, करियर में भी अच्छे प्रणाम मिलेंगे, साथ ही इस समय लव लाइफ रोमैंटिक रहेगी और आप किसी से अपने प्यार का इजहार भी कर सकते हैं, मिथुन राशी, मिथुन राशी वालों के लिए शनी का मारगी होना पारिवारिक स्तर पर बहुत अधिक लाभकारी रहेगा, आपको जीवन साथी को इस समय कोई सम्मान मिल सकता है, जो आपको खोशी महसूस करवाएगा, इस समय शनी देव आपके भागी को चमका सकते हैं, कुछ इस समय प अपने स्वास्थे पर विशेश ध्यान देना होगा, विरोधी पक्ष इस समय शांत रहेंगे, यात्रा के योग बन सकते हैं, और ये यात्राएं पारिवारिक या कारच छेतर के सिलसिले में हो सकती है, अतीत में किया कोई निवेश इस समय आपको अच्छा लाभ करा सकता ह किसी सम्मान की प्राप्ति के योग हैं, सिहराशी, सिहराशी के जातकों के लिए शनी का मारगी होना उनकी लव लाइफ के लिए बहुती उत्तम रहेगा, पार्टनर के साथ रिष्टे में मधूरता और नजदिकिया बढ़ेगी, संतान पक्ष के लिए भी समय शुब इस राशी के ऐसे जातक, जो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, उन्हें कोई बड़ी उपलब्धी हासिल हो सकती है, धन संचय के लिए भी समय शुब है कन्याराशी, कन्याराशी के जातकों के लिए शनी का मार्गी होना, उनके सुख वैबों में वृध्धी करने वाला होका, आपकी राशी के चतुर्थ भाव में शनी मार्गी हो रहे हैं, जो आपकी सुख स्विधाओं को बढ़ाने वाला होका, नौकरी वावयसाय कर रहे है के लोगों के लिए अपने प्रयास्टों के चलते तरक् disgrace की संभावना है उप्राश्टी के लिए शनी का मार्गी होना उनके प्राक्रम में वृद्धि करेगा जिस कारण आप अपने कारी को बहतर तरीके से करेंगे कारे छीत्र में समय अपने कालियों के चलते आपके तरक्की के रास्ते खूल सकते हैं भागे का बहतर साथ आपको मिलेगा लेकिन वहीं अपने खर्चों पर भी आपको कंट्रोल करना होगा रिष्चिक राश्य के जातकों के लिए शनी का मारगी होना आर्थिक रिष्टी से बहुत हिफाद्य मने रहेगा क्यूंकि आपके धन भाव में शनी मारगी हो रहे हैं bread system 18 सितंबर को शनी धनु राशी में ही मारगी हो रहे हैं जिस कारण ऐसे चाह तक जो किसी तरह की स्वास्थे समंधी समस्या से परिशान थे उन्हें इस समय लाब मिल सकता है भाई भैनों से संभावित मदद भी आपको मिल सकती है लव लाइफ में भी आपको साकारत्मत परिणाम मिलेंगे पार्टनर पर विश्वास बढ़ेगा बहतर करियर के लिए मारगी शनी आपके लिए अच्छे आउसर के योग बना सकते हैं मकराशी शनी जो की मकराशी के स्वामी गरह भी हैं इसलिए इस समय आपको अचानक धन लाब हो सकता है अपने फाइनेंशियल कंडिशन को सुधारने के चुक जातकों को उनके कोशिश द्वारा सफलता मिल सकती है शनी इस समय आपको बच्चत में भी वृद्धी के संकेत दे रहे हैं कुम्हराशी शनी का मारगी होना कुम्हराशी के जातकों के लिए लाब कराने वाला होगा करियर में स्थान परिवर्तन के योग भी बन सकते हैं जिस लाब का आपको बेस्थबरी से इंतजार था वो भी इस समय मिल सकता है वैवसा या नौकरी के शुरुवात करने वाले लोगों के लिए भी समय उत्तम फल देने वाला होगा मिंदराशी मिंदराशी के जातकों के लिए शनी कर्म भाव में मारगी हो रहे हैं जिस कारण आपको कारे छेतर में सफालता मिलने की संभावनाय हैं ऐसे कार्य जिन कार्यों को आप लंबे समय से टालते आ रहे थे उन कार्यों के बनने के योग हैं धन निवेश करने के प्लानिंग भी समय आप कर सकते हैं विवाहित जातकों के जीवन में सुख सौभागे की वृत्धी होने के योग हैं मित्रों 18 सितंबर 2019 शनी होंगे मारगी इन आठ राश्रियों के मिलेगी बड़ी खुश खबरी जय माता दी मित्रों